Good morning students. Today our topic is buildings, day paints, paintings and books, chapter number 11 from history class 6. तो हमने कल पढ़ा था द वर्ल्ड ऑफ बुक्स, उसी को आज हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे एक और तमिल एपिक है मनी मेकालिया, इसको सतानर ने कंपोज किया है 1400 साल पहले। इसमें कोवालन और माधवी की स्टोरी दिखाई है। तो कोवालन और कांगी जो हस्बैंड वाइफ होते हैं, तो कोवालन कोवालन माधवी से प्यार करता है जो कि एक वेश्या होती है, और कोवालन और माधवी की एक बेटी होती है। उस बेटी की कहानी लिखी गई है मनी मेकाले में। काफ़ी अच्छी कंपोज कंपोजिशन है। और ये जो दोनों मनी मेकाले और सिल्लीपदिकरम, ये काफ़ी सालों तक खो गई थी, लगभग आज से सौ साल पहले। मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में हमें पता चलता है। मैन्युस्क्रिप्ट होता है जो कि हाथ से लिखा हुआ होता है। दूसरे राइटर्स हैं कालिदास, इनके बारे में हमने चैप्टर टेन में पढ़ा था। ये संस्कृत में लिखा करते थे। इन्होंने अच्छी अच्छी कहानियाँ लिखी हुई हैं, जिसमें एक है मेघदूत। ये एक पोएम है कालिदास की। इसमें दो लवर्स के बारे में लिखा है, एक राजा थे और एक प्रिंसेस कहीं की थी। उन दोनों की लव स्टोरी के बारे में बताया है, मेघदूत के बारे में बताया है। मेघदूत, मेघ होता है, मेघ का मतलब होता है बादल और दूत का मतलब होता है मैसेज, जो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जाता है। जो ये बादलों से बात करते हैं कि लवर बादलों से कहते हैं कि ऐसा मैसेज, मेरा मैसेज मेरे लवर तक पहुंचा दो, तो ये इस तरीके की ये स्टोरी लिखी गई है। आप पढ़ते हैं recording and preserving old stories. पुरानी स्टोरी जो लिखी गई हैं उनको संभाल के रखना, रिकॉर्ड करके रखना, ये होता है प्रिजर्विंग स्टोरीज़। काफ़ी सारी हिंदू रिलीजियस स्टोरीज़ हैं वो आ, इसी टाइम पर लिखी गई हैं। ये जो कहानियाँ गॉड के से रिलेटेड हैं ये पुरानास में दर्ज हैं। पुराना का मतलब होता है ओल्ड। इसमें काफ़ी पुरानी स्टोरीज़ हम हमें देखने को मिलती हैं। पुरानास में बहुत सारी कहानियाँ होती हैं गॉड और गॉडेसेस के बारे में, यानी देवी देवताओं के बारे में, जो हमें विष्णु, शिवा, दुर्गा, पार्वती, इन सब के बारे में कहानियाँ हमें पुरानास में मिलती हैं। इसमें काफ़ी डिटेल्स में बताया गया है कि किस तरीके से हमें गॉड की वर्शिप करनी चाहिए। और ये भी पुरानास में बताया गया है कि दुनिया कैसे बनी है, किंग राजा कैसे बने हैं, इनके बारे में भी पुरानास में लिखा है। पुरानास को काफ़ी सिंपल संस्कृत में लिखा गया है और वो इसलिए लिखे जाते थे कि काफ़ी सारे लोग उनको सुन सकें। मैन तो पढ़ते थे, उनको वुमेन एंड शूद्रास में सुन सकें और उन्होंने उनमें अपनी नॉलेज ले सकें, उनसे अपनी नॉलेज ले सकें। ये टेम्पल्स में सुनाए जाते थे। जो पंडित होते थे वो पुरानास की कहानियाँ सुनाते थे। मंदिरों में लोग उन्हें कहानियों सुनने के लिए आते थे। हमें दो एपिक संस्कृत में मिलती हैं, एक है महाभारत और एक है रामायणा। ये बहुत पॉपुलर रही हैं। महाभारत और ऐसी महाभारत में ऐसी लड़ाई के बारे में बताया है जो कि दो कज़न्स के बीच में होती है, एक है कौरवास और एक है पांडास। इनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you for watching this video.